तो गाइज कैसे हो आप सब? तो मैं आशा करता हूँ यार आप सब ठीक ही होंगे। तो आज का जो टॉपिक है ना वह है हमारा, आप आसानी से यहाँ पर देख सकते हो। तो आज के इस वीडियो में आपका भाई बताने क्या वाला है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखो यार, समझना और ना समझना ना सिर्फ आपके ऊपर निर्भर करता है। अगर आप चाहेंगे ना तो कितना भी बढ़िया अगर कोई पढ़ा दे तो आप नहीं समझ पाएंगे, क्योंकि जब तक आप अपने सीरियस मूड में नहीं होंगे। तो जैसा कि आप सबको पता है कि यहाँ के आज के इस टॉपिक में हम बताने क्या वाले हैं, आपके सामने आप यहाँ पर आसानी से देख सकते हैं। तो जैसा कि आपको यहाँ पर देखने को क्या-क्या चीज़ें मिल रहे हैं, आप यहाँ पर गौर कीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे प्यारे साथी कि लिखा क्या हुआ है, पारदर्शी, और इसके बाद लिखा हुआ है अपारदर्शी, और इसके बाद लिखा हुआ है पारभासी। तो बेसिकली आज की इस वीडियो में हम यही तीनों जानने वाले हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको सबसे पहले तो यही बताऊंगा कि दोस्तों अगर वीडियो समझ नहीं आएगी ना तो आप वीडियो के नीचे कुछ भी लिखकर जा सकते हैं, ठीक है, और कुछ भी लिखकर नीचे जा सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पारदर्शी का जो परिभाषा नहीं, इंग्लिश जो होता है वह होता है ट्रांसपेरेंट, ठीक है। और इसके बाद है अपारदर्शी का जो होता है ना वह होता है दोस्तों ओपैक्यू। और इसके बाद आपके होता है पारभासी का, आप समझ रहे हैं ट्रांस ट्रांसलूसेंट होता है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम तीनों को स्टडी करेंगे, ऐसा ना। उससे आगे बढ़ने से पहले आप छोटी सी जानकारियाँ यहाँ पर ले लीजिए। तो जैसा कि आपको यहाँ पर ये चीज़ें ध्यान देने वाली बात तो यह है कि यहाँ पर आपको बहुत ही बारीकी से देखने को यह सब मिल रहा होगा क्या है। तो जैसा कि आप सब यहाँ पर देख सकते हैं कि लिखा क्या हुआ है, तो लिखा यही है इसमें कि यार कांच, कांच, जल, वायु, लकड़ी का पाइप, सॉरी लकड़ी और पाइप का टुकड़ा, ओहो, तो यहाँ पर देख सकते हैं पाइप का टुकड़ा हो गया और प्लास्टिक का बना पदार्थ। थोड़ा सा हम इसको ना थिन कर रहे हैं राइटिंग लिखे, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं लोहा, दीवार, कागज, पेपर, तेल लगा हुआ कागज और घिसा हुआ कांच, लगराया हुआ कांच जिसको हम बोलचाल की भाषा में कहते हैं, और मोमी कागज और धुआं, कोहरा आदि। तो साथ ही सबसे पहले तो मैं आपको यह बताऊंगा कि ये सब बातों से आप परिचित हैं या नहीं हैं। ये सब बातें में से क्या आप कुछ बातों को जानते हैं? आप सब समझिए, कांच हमारा आप समझ रहे हैं शीशा होता है, जल, वायु, लकड़ी का टुकड़ा और पाइप का टुकड़ा, प्लास्टिक से बना पदार्थ और लोहा, दीवार, कागज़, पेपर, तेल लगा हुआ कागज़ और घिसा हुआ कागज़ और धुआं, कोहरा आदि। तो ये सब बातें से तो आप लगभग परिचित होंगे ही होंगे। क्या आप परिचित हैं या नहीं, आप नीचे ज़रूर लिखिएगा। तो ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर टॉपिक क्या है, तो पारदर्शी। तो सबसे पहले हम समझेंगे पारदर्शी, जिसको हम कहते हैं ट्रांसपेरेंट्स, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो हमारा परिभाषा है कुछ इस प्रकार के, आप देखने का प्रयास कीजिए।
पारदर्शी यानी इसमें देखिए आपको क्या है, यहाँ पर आप देख सकते हैं परिभाषा लिखा क्या हुआ है। आप देखिए कि जिससे हम आर पार देख सकते हैं वही आपको कहलाता है पारदर्शी पदार्थ। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो कौन-कौन से ऐसे पदार्थ हैं जिससे हम दूर तक देख सकते हैं और बिना किसी रुकावट के। तो गाइस अगर हम आंखों के सामने अगर कांच को रखें तो क्या हम दूसरे वस्तु को आसानी से देख सकते हैं? तो गाइस हम देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो पदार्थ होंगे ना, ये आपको क्या कहलाएंगे, पारदर्शी पदार्थ। पारदर्शी समझ में आई कि नहीं आई, जिससे हम आर पार देख सकते हैं वही होता है आपके पारदर्शी, ठीक है। तो आपको समझना क्या है आज के इस टॉपिक में, पारदर्शी, अपारदर्शी और पारभासी। तो पारदर्शी का जो परिभाषा है यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है, और आप यहाँ पर पारदर्शी का एग्जाम्पल देख सकते हैं कुछ इस प्रकार की है। तो गाइस यहाँ पर आपको देखने को क्या मिल रहा है, जब आप ध्यान दीजिएगा कि क्या लिखा हुआ है, तो कांच, कांच से भी हम दूसरे वस्तु को आसानी से देख सकते हैं। एग्जाम्पल समझिए, हम कांच आंखों के सामने लगाकर क्या दूसरे वस्तु को आसानी से देख सकते हैं, तो वही आर पार देखना आपको क्या कहलाएगा, पारदर्शी कहलाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कांच, जल, वायु, कांच, जल, वायु और प्लास्टिक का बना पदार्थ। कुछ पदार्थों से ही हम देख सकते हैं प्लास्टिक का बना है तो हम कुछ ही पदार्थों से आर पार देख सकते हैं। और इसके बाद है खोखले डब्बे जिसके दोनों तरफ मुंह खुले हो, यानी कह सकते हैं कुछ इस प्रकार के डब्बा हो और जिसके मतलब दोनों तरफ क्या हो, यहाँ पर मुंह खुले हुए हैं, तो हम उसको आसानी से उस पार, यहाँ से उस पार देख सकते हैं, ठीक है। तो पारदर्शी आपको समझ आई कि नहीं आई, समझ आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और आगे की ओर देखते हैं आगे हम क्या सीखने वाले हैं। और दोबारा से ध्यान देने वाली बात यह है कि कांच, जल, आप यहाँ पर देखिएगा थोड़ा सा हम इसको, हाँ आप यहाँ पर देखिए कांच, जल, वायु, लकड़ी, पाइप का टुकड़ा, प्लास्टिक का बना पदार्थ, लोहा, दीवार, कागज़, पेपर, तेल लगा हुआ कागज़ और घिसा हुआ कांच और मोमी कागज़ और धुआं कोहरा आदि, ये सब से आप थोड़ा बहुत परिचित होंगे ही होंगे। तो इसी में से सब पदार्थ क्या-क्या है आपको ढूंढना है। तो चलिए अब हम समझते हैं कि अपारदर्शी आखिर होता क्या है, यानी ओपैक्यू होता क्या है। तो ध्यान देने वाली बात तो यह है कि जिससे हम कुछ भी नहीं देख सकते हैं। तो गाइस सबसे सिंपल एग्जांपल तो यह है कि आप जहां पर हैं, आप जिस फ़ोन से पढ़ रहे हैं वे फ़ोन को अपनी आँख की तरफ रखिए और क्या फ़ोन के उ, मतलब फ़ोन के उस पार वाली क्या आप वस्तुओं को देख पा रहे हैं? नहीं देख पा रहे हैं। तो वही आपको क्या कहलाएगा, अपारदर्शी कहलाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एग्जाम्पल जो है कुछ इस प्रकार के। कहने का मतलब यहाँ हमारे ये है कि आपके सामने फ़ोन है, और वही फ़ोन को अपने आंखों के बीचों बीच रखकर आप दूसरे वर आप दूसरे ओर देखिए कि क्या आपको आसानी से कोई भी चीज़ दिख पड़ रहा है। अगर आपको दिख पड़ रहा है तो क्या कहलाएगा? पारदर्शी, और नहीं दिख पड़ रहा है तो आपको क्या कहलाएगा? अपारदर्शी। तो यहाँ पर आप कुछ ऐसे ही एग्जाम्पल देख सकते हैं जैसा कि आपको देखने को मिल रहा होगा। क्या है तो आप देखिए लकड़ी। गाइस लकड़ी को आंखों के सामने रखकर बहुत सारे ऐसे लकड़ी, आप थोड़ी ना एक छोटा सा एक मतलब पतला लकड़ी ले लिए और हाँ कहें कि देख लिए, नहीं ऐसा नहीं, बिल्कुल नहीं। तो गाइज हमारा समझना क्या है अपारदर्शी। तो अपारदर्शी में क्या होता है कि लकड़ी रहेगा तो हम उस पार नहीं देख सकते हैं। और एग्जाम्पल समझिए, आप जहाँ पर हैं ना, आप जिस बेड पर सोते हैं उस बेड पर नीचे से ताकिए या ऊपर से ताकिए, अपना आँख लगाकर ताकिए। जैसे यहाँ पर एक बेड है, ठीक है, और इस बेड पर यहाँ से ताकिएगा तो क्या इधर यहाँ पर दिखाई पड़ेगी? नहीं दिखाई पड़ेगी। तो दोस्तों नहीं दिखाई पड़ेगी तो वही तो है आपको अपारदर्शी। तो यह जो पदार्थ होगा ना, यह आपको क्या कहलाएगा? अपारदर्शी पदार्थ कहलाएगा। तो यहाँ पर आप एग्जाम्पल देख सकते हैं कि आखिर है क्या। तो यहाँ पर आप देखिए लोहा, लोहा के उस पार हम नहीं देख सकते हैं आंखों से। यह आसानी से समझिए, अगर सूर्य की किरण लोहा के उस पार चली जाए, यार लोहा का एक दीवार बना हुआ है, ठीक है, तो लोहा का यार एक दीवार बना हुआ है, तो क्या प्रकाश उस पार चली जाएगी? यहाँ पर लोहा का दीवार बना हुआ है, क्या यहाँ से प्रकाश यहाँ इस पार चली जाएगी? बिल्कुल नहीं जाएगी। तो इस स्थिति में क्या कहलाएगा आपको? अपारदर्शी कहलाएगा। तो एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि कुछ इस प्रकार की है, ठीक है। तो दीवार और तथा अन्य धातु, और धातु नहीं, सब धातु कहने का मतलब लोहा हुआ, समझ रहे ना, लोहा, ये सब आपके सोना चांदी, ये सब क्या है? धातु ही है। तो अपारदर्शी आप समझ गए होंगे। तो अब हम समझते हैं कि पारभासी आखिर होता क्या है। तो गाइज पारभासी आखिर होता क्या है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पारभासी में आखिर लिखा क्या होता है। तो पारभासी यानी ट्रांसलूसेंट, इसको हम क्या कहेंगे? तो गाइज इसमें होता क्या है कि इसमें हम आर पार तो देख सकते हैं, आर पार तो हम देख सकते हैं, लेकिन पूरा स्पष्ट नहीं देख सकते हैं और मतलब धुंधली दिखाई पड़ती है, तो उसको हम क्या कहेंगे? पारभासी कहेंगे। तो अब क्या क्या ऐसे पदार्थ हैं जिसके द्वारा हम देखेंगे तो आपको धुंधली नज़र आएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्या लिखा हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है। तो यहाँ पर देखिए कागज़ पेपर, गाइज हम कागज़ पेपर आंखों पर सटाकर, और एग्जाम्पल समझिए, आंखों पर सटाकर हम किसी और देखेंगे तो आपको दिखाई पड़ेगी, दिखाई पड़ेगी, पर वहाँ पर आपको क्लियर दिखाई नहीं पड़ेगी। और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा क्या हुआ है, तेल लगा हुआ कागज़, और तेल भी लगा है ना कागज़ पर। तो यहाँ पर एक कागज़ है और इस पर तेल लगा हुआ है, तो आप यहाँ से देखेंगे तो दिखाई तो पड़ेगी, आपको दिखाई पड़ेगी, लेकिन आपको क्लियर दिखाई नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा क्या हुआ है।
तो यहाँ पर आप देखिएगा तो लिखा क्या हुआ है, तो कागज़, पेपर, तेल में लगा हुआ कागज़ और घिसा हुआ कांच यानी लगराया हुआ कांच जिस पर बहुत सारे घिसा हुआ है। तो अब यहाँ पर देख सकते हैं मोमी कागज़ यानी कि धुआं और कोहरा, ये सब से आप देख सकते हैं, पर यहाँ पर धुंधली नज़र आती है। तो गाइज अब एकदम बहुत ही सिंपल सा आप देखें तो आप जहाँ पर खाना मम्मी वगैरह बनाती है तो गैस वगैरह पर बनाती है तो उसमें से धुआं तो ज़्यादा मतलब निकलता नहीं होगा, लेकिन अगर आप देहातों में देखते होंगे कि वहाँ पर कह सकते हैं गाय के जो गोबर होती है उसके द्वारा खाना बनाई जाती है, तो उसके द्वारा बनाई जाती है तो उसमें से जो हमारा जो निकलता है ना, ये कह सकते हैं धुआं, धुआं में हमको दिखाई पड़ेगा लेकिन धुंधली दिखाई पड़ेगी, तो उसमें आपको क्या कहलाएगा, पारभासी कहलाएगा, यानी कह सकते हैं ट्रां-, ट्रांसलूसेंट कहलाएगा। तो यह समझ आई कि नहीं आई, आप वीडियो के नीचे ज़रूर बताइएगा। देखिए यहाँ पर यह जो पदार्थ होंगे क्या कहलाएंगे, पारभासी पदार्थ कहलाएंगे। और यहाँ पर और भी देखिए बातें हैं, और यहाँ पर भी क्या कहलाएंगे, ये जो पदार्थ है क्या कहलाएंगे, अपारदर्शी पदार्थ कहलाएंगे। और इसके बाद और भी यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ के जो पदार्थ हैं यह क्या कहलाएंगे, पारदर्शी पदार्थ कहलाएंगे। तो गाइज पारदर्शी और अपारदर्शी और पारभासी समझ आई कि नहीं आई, समझ आई कि नहीं आई आप ज़रूर बताइएगा। और स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल SCIENCE MAHAL पर। तो चलिए वीडियो आज का समाप्त होता है, मिलता है भाई आपका किसी और नए वीडियो में, तो बने रहें और जुड़े रहें। Bye bye, take care, best of luck.